Investment in securities market are subjected to market risk. Please read all the related document carefully before investing.
Hello दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल trendwalatech के एक नए वीडियो के अंदर। दोस्तों आज के वीडियो का थंबनेल टाइटल आपने देखा होगा। वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, अगर Zerodha में आपका अकाउंट है और आपने डिलीवरी में कोई शेयर लेके रखा हुआ है तो उसको सेल कैसे करेंगे। देखिए, शेयर्स बाई करना पहली बार तो सब बता देते हैं, लेकिन सेल करना भी उतना ही ज़रूरी है, वो हमें आना चाहिए सेल करना एग्जैक्ट सही टाइम पे। तो वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे आप सभी लोग किसी शेयर्स को सेल कर सकते हो टीपिन की मदद से, ठीक है। डिलीवरी के शेयर्स को आप सब सेल करोगे तो टीपिन लगता है। सबसे पहले देख लीजिए, यहाँ पे मेरे होल्डिंग के अंदर एक शेयर पड़ा हुआ है I R F C. इसको मैंने लगभग दस दिन पहले खरीदा था और I don't believe ये बत्तीस परसेंट लगभग बत्तीस तैंतीस परसेंट जो है जहाँ पे मैंने खरीदा था वहाँ से बढ़ गया। कोई रिकमेंडेशन नहीं है दोस्तों, आप लोग बिल्कुल बाई मत करिएगा, अपना एनालिसिस करने के बाद ही बाई करिएगा। लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि ये I R F C की शेयर मैंने लगभग दस पंद्रह दिन पहले, मेरे को आइडिया नहीं है, लेकिन एक महीने तो नहीं हुए हैं और एक महीने के अंदर ही इसने बत्तीस तैंतीस परसेंट का रिटर्न दे दिया। तो इसी को हम सेल करेंगे। सेल करने के लिए इस शेयर पे हमको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद हम देखेंगे यहाँ पे हमको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, ऐड एंड एग्जिट का। तो डेफिनेटली आप एग्जिट पे क्लिक करेंगे क्योंकि आपको शेयर बेचना है। यहाँ पे क्लिक किया, उसके बाद क्वांटिटी में आप लोग क्वांटिटी डाल देंगे जितने भी शेयर आपको बेचने हैं। पूरा शेयर बेचना चाहते हैं तो यहाँ पे पूरा डाल दीजिएगा, जितना आप कम बेचना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। प्रोडक्ट में आप लोग यहाँ पे लॉन्ग टर्म ही रखेंगे क्योंकि यहाँ पे हमने लॉन्ग टर्म के लिए ही डिलीवरी में इसको खरीदा था। एंड इसके बाद देखिए यहाँ पे टाइप में आप लोगों को यहाँ पे लिमिट सेलेक्ट करना है, क्योंकि लिमिट सेलेक्ट करने के बाद अपने मन के प्राइस पे आप इसको बेच पाएंगे, ठीक है। अभी जैसे देखिए मार्केट चल रहा है अट्ठानवे रुपये चौरासी पैसे छिहत्तर पैसे पे। अगर मैं यहाँ पे मार्केट पे क्लिक करूँ तो एट द मार्केट जो भी मार्केट का रेट चल रहा होगा बेचते टाइम मेरा, उसी पे ये बिक जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं मार्केट पे ही बेच देता हूँ, आप लोगों का टाइम वेस्ट ज़्यादा नहीं करता हूँ। तो यहाँ पे बस स्वाइप टू सेल पे मैंने इसको प्रेस किया एंड इसके बाद देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अथॉरिटेशन मांग रहा है, अथॉरि-, अथॉरिटेशन मांग रहा है इसका शेयर को सेल करने के लिए। सी डी एस एल की डिपॉजिटरी हमारा जो वो अथॉरि-, अथॉरिजेशन मांग रहा है, तो कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद हम सी डी एस एल की साइट पे जाएंगे। यहाँ पे हमको जो है कंटिन्यू सी डी एस एल करना होता है, ठीक है। टी पिन डालना होता है अगले पेज पे, ठीक है। तो टी पिन मतलब ट्रांजेक्शन पिन, जैसे आप सभी ए टी एम में पैसे निकालने जाते हैं तो एक पिन डालते हैं सिक्योरिटी के लिए, वो होता है। तो वैसे ही आप अपने शेयर को विड्रॉ कर रहे हैं सी डी एस एल से, यानी अब अपने शेयर को आप बेच रहे हैं तो पिन डालना होता है। अगर पिन याद नहीं है तो यहाँ पे आप click here to generate pin पे क्लिक करके पिन को जनरेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अब देखिए हम कोई साइट पे जाएंगे, जो भी क्रोम ब्राउज़र या हमारे पास जो भी ब्राउज़र होगा उसके ऊपर जाएंगे। मैं मान के चलता हूँ कि आपको याद नहीं है, तो देखिए हम यहाँ पे आ गए हैं।
इस पेज के ऊपर। तो यहाँ पे हमको अपना बी ओ I डालना होता है, पैन कार्ड नंबर डालना होता है एंड ये कैप्चा डालना होता है, नेक्स्ट पे क्लिक करना होता है और एक ओ टी पी आती है हमारे रजिस्टर्ड नंबर पे एंड उसके बाद टी पिन भी ये लोग भेज देते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ B O I D, PAN I D, अपना PAN card number and captcha डाल के इंटर करता हूँ। बी ओ I D जिनको नहीं पता है वो मैं बता देता हूँ बी ओ I D कहाँ पे मिलेगा। तो आप लोगों को अपना, अपना जो है Zerodha एप्लीकेशन ओपन करना है। चलिए ओपन कर लेता हूँ। करने के बाद यहाँ पे आप सभी लोग देखोगे आपका यहाँ पे यूज़र नेम दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। फिर जहाँ पे आपकी ईमेल आईडी दिखाई दे रही है यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख पाओगे डीमेट बी ओ I D आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। एक बार इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करके इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। मैंने इसको कॉपी कर लिया। अब अपने क्रोम ब्राउज़र पे चलते हैं और अपनी डिटेल्स को डालते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना बी ओ I D डाल लेता हूँ। सबसे पहले बी ओ I D हमने प्रेस किया यहाँ पे और बी ओ I D हमने यहाँ पे डाल दिया है। अब पैन कार्ड नंबर कैप्चा डाल के नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल पे ये लोग ओ टी पी भेज देते हैं। ये ओ टी पी हमको यहाँ पे डालना होता है, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो ये ओ टी पी डालने के बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे इन्होंने जो है हमारा टी पिन जनरेट कर दिया है और उसको भी हमने देखिए यहाँ पे हमारे मोबाइल पे आ चुका है। ये अड़सठ अट्ठारह साठ करके मेरा है और ये आपका ईमेल पे भी आ जाएगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, फिर से अपना जो है यहाँ पे एप्लीकेशन ओपन करेंगे काइट का और फिर से उसने अपने पोर्टफोलियो पे जाएंगे, शेयर पे क्लिक करेंगे, सेल पे क्लिक करेंगे, मार्केट पे ही रहने देंगे, सेल पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे एंड यहाँ पे ऑथेंटिकेशन मांग रहा है, यहाँ पे continue with C D S L करेंगे और वो पिन डालेंगे जो हमारा आया है। अड़सठ अट्ठारह साठ मेरा है तो मैं इसको डाल देता हूँ अड़सठ अट्ठारह साठ। मैं आपको पूरा प्रोसेस बता रहा हूँ ताकि आपको कोई इशू ना हो। तो वेरीफाई हम करते हैं और टी पिन देखिए वेरीफाई होने के लिए हमको ओ टी पी चाहिए होता है, फिर ओ टी पी आएगा उसी रजिस्टर्ड नंबर पे और उसी रजिस्टर्ड ईमेल पे। तो इसीलिए कहते हैं कि ईमेल आईडी अपना जो भी डालिए वो आपका पासवर्ड पता हो आपको, तो वही ईमेल डालिए। देखिए यहाँ पे हमारा ओ टी पी भी आ गया है अड़सठ तिहत्तर अड़सठ तिहत्तर अठहत्तर, मैं ये डाल देता हूँ और हमारा काम ख़त्म यहीं पे। अड़सठ तिहत्तर अठहत्तर ये मैंने डाला एंड वेरीफाई क्लिक किया और टी पिन हमारा यहाँ पे हो गया है वेरीफाई। अब यहाँ पे सेल को देखिए, सिर्फ हम सेल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक बार सरकाएंगे और सेल हो चुका है, यानी ये जो है हमारा शेयर अब बिक गया। अब एक से दो दिनों के अंदर अंदर हमारा जो पैसा है वो हमारे फंड में रिफ्लेक्ट होने लगेगा और फंड में रिफ्लेक्ट होते ही हम उसको विड्रॉ पे क्लिक करके विड्रॉ कर सकते हैं, हमारे बैंक में वो चला जाएगा, ठीक है। तो very easy process share sell करना, बस चीज़ों को समझना चाहिए एंड जब पैसे आपका आ जाएँ तो आप अपने बैंक में भी उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। अभी भी कोई डाउट है तो ज़रूर यहाँ पे कमेंट में पूछिएगा, कमेंट बॉक्स आपके लिए सदा खुला हुआ है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। Thank you so much, धन्यवाद।